नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करता हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपनी तैयारी में व्यस्त होंगे। मित्रों, आज की जो क्लास होगी ये प्रैक्टिस पेपर होगा। यहाँ पे 125 क्वेश्चन समाहित किए जाएंगे, सभी के सभी प्रश्न महत्वपूर्ण होंगे। और आप जानते हैं आपके पेपर में भी 125 क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं, दो घंटे का समय आपको दिया जाता है, विदाउट माइनस मार्किंग आपको सॉल्व करना होता है। और इन 125 क्वेश्चंस के लिए 500 नंबर का प्रावधान होता है। तो क्यों ना हम लोग प्रैक्टिस कर लें, लगभग 50, 60, 70 जितने भी हो सकते हैं उतनी प्रैक्टिस हम लोग करने की चेष्टा करते हैं। फिलहाल हमें उम्मीद है कि आप लोग पेन पेपर उठा के बैठे होंगे, नोट डाउन कर लेंगे जो आपको नया फैक्ट्स मिलेगा। क्वेश्चंस थोड़ा सा टफ है, याद रखना। ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर के लिए जो है थोड़ा सा टफ क्वेश्चंस है। टीजीटी अगर बनता है तो इससे टफ क्वेश्चंस नहीं बनेगा, याद रखना। आइए देखते हैं, पहला पॉइंट जो लिया गया है, पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, छापा चित्रण की आधारभूत पद्धति कितनी है? ऑप्शंस में नाम दिया गया दो, आठ, चार, सोलह। आप जानते होंगे कि छापा चित्रण की मूल रूप से कितनी पद्धति बताई जाती है, तो चार पद्धतियां होती हैं। चारों पद्धतियां कौन कौन सी हैं? तो रिलीफ प्रोसेस है, इंटीगेलियो है, प्लेनोग्राफी है और जो है सेरीग्राफी है। तो चारों पद्धतियां मूल रूप से छापा चित्रण ही संबंधित हैं, याद रखना, छापा चित्रण से ही संबंध रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन वही पूछ लिया गया है कि रिलीफ प्रोसेस, इंटीगेलियो, प्लेनोग्राफी और सेरोग्राफी मूल रूप से जो चार प्रमुख पद्धतियां हैं कौन कौन सी हैं? तो छापा चित्रण की हैं, मूर्त शिल्पी की हैं, फोटोग्राफी की हैं या फिर इनमें से कोई नहीं। चारों ऑप्शंस पढ़ने के बाद आप सीधे सीधे छापा चित्रण के साथ आंसर्स लगा दीजिएगा। A is the right answers हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। प्रश्न संख्या तीन आपसे कह रहा है, उडकट और लिनोकट किसके अंतर्गत आते हैं? उडकट और लिनोकट किसके अंतर्गत आते हैं? ऑप्शंस में सेरोग्राफी है, प्लेनोग्राफी है, इंटेलियोग्राफी और रिलीफ प्रोसेसिंग है। आप देखेंगे तो उटकट और लिनोकट का जो संबंध रहता है वो मूल रूप से किससे रहता है? रिलीफ प्रोसेस से रहता है। तो आपको राइट आंसर्स डी के साथ लगाना होगा, D is the right answers बन जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या चार आपसे क्या कह रहा है? कह रहा है प्लेनोग्राफी को दूसरे नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शंस में लिथोग्राफी है, वुडकट है, लिनोकट है और जो है एक्वांटिंग है। आप जानते हैं प्लेनोग्राफी का जो संबंध रहता है किससे रहता है, तो उसका संबंध लिथोग्राफी से होता है। A is the right answer लगा लीजिए, A is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या पांच आपसे कह रहा है जिसमें धातु प्लेट पर ड्राइंग, पेंटिंग, इनोग्रेविंग, एचिंग जो है और मूल रूप से मेजोंटिंग तथा एकवांटिंग इत्यादि तकनीकी का अंकन लिया जाता है, उसे क्या कहते हैं? तो धातु प्लेट पे ड्राइंग पेंटिंग हो या फिर इनग्रेविंग एचिंग हो, इन सब का संबंध मूल रूप से कौन सी जो है छापा कला के अंतर्गत आता है? रिलीफ प्रोसेसिंग के अंतर्गत आएगा कि सेरीग्राफी के अंतर्गत आएगा कि प्लेनोग्राफी के अंतर्गत आएगा या फिर इंटेलियोग्राफी के अंतर्गत आएगा? तो धातु प्लेटों पे जो है ड्राइंग का काम जो होता है उसे इंटेलियोग्राफी के अंतर्गत रखा जाता है। तो आपको डी के साथ आंसर्स लगाना होगा, D is the right answers बनेगा, इंटेलियो के अंतर्गत आएगा, D is the right answers बन जाएगा।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या छह आपसे कह रहा है, स्पेन में गोया के आविष्कारक कौन है? गोया के आविष्कारक कौन है? इनग्रेविंग का, एकवांटिंग का, एचिंग का या फिर लिनोकट का। अगर स्पेन में गोया ने आविष्कार क्या किया तो स्पेन में मूल रूप से गोया ने क्या, तो एकवांटिंग का आविष्कार किया है। मूल रूप से आपको राइट आंसर्स एकवांटिंग लगाना होगा, C is the right answers बनेगा, C is the right answer. Question important है इसलिए जो है आपको करते हुए चलना है, कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स मिले तो उन्हें नोट डाउन करते हुए चलना है। प्रश्न संख्या सात की बात होगी, तैयारी का यही मुख्य मकसद होता है कि आपको जो नया डाटा दिखाई दे उसे नोट डाउन कर लीजिए। प्रश्न संख्या सात में कह रहा है, कोलकाता में कार्यरत किन दो फ्रेंच कलाकारों द्वारा भारत में प्लेनोग्राफी प्रारंभ की गई? तो फ्रेंच के कलाकार हैं, भारत में प्लेनोग्राफी जो है स्टार्ट कर देते हैं। नाम क्या होगा? पिकासो और ब्राक, गोया और टर्नर, शिंजा और रेम्ब्रा या फिर एम बेलनास और एम the सिनोविक। राइट आंसर किसके साथ जाएगा? तो फ्रेंच कलाकार होते हैं, दो कलाकार हैं, प्लेनोग्राफी भारत में स्टार्ट करते हैं, उनका नाम होता है एम बेलनोस और M the Salvaignac. Right answer D के साथ आपको लगाना होगा, एम बेलनोस और M the Salvaignac, D is the right answer बनेगा। प्रैक्टिस पेपर हम लोग देख रहे हैं, इस प्रैक्टिस पेपर में भी कितने क्वेश्चंस हैं आप जानते हैं, 125 क्वेश्चंस हैं। प्रश्न संख्या आठ आपसे कह रहा है, यूरोपीय शासकों ने लिथियोग्राफी का प्रयोग नक्शे और चार्ट की छपाई के लिए किया किस सन में? ऑप्शंस में 1820 का है, 1815 का है, 1825 का है या फिर 1900 का है। यूरोपीय शासक के बारे में पूछा जा रहा है कब उन्होंने जो है इसका प्रयोग किया था, तो आप जानते हैं लगभग 1820 के आसपास यूरोपीय शासकों ने लिथोग्राफी का प्रयोग करना स्टार्ट कर दिया। तो राइट आंसर आपको ए के साथ लगाना होगा, A is the right answer हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या नौ आपसे कह रहा है, क्या कह रहा है? एशियाटिक लिथोग्राफी प्रेस कोलकाता में लगाई गई अठारह सौ चौरासी ईस्वी में, उन्नीस सौ पचास ईस्वी में, उन्नीस सौ बीस ईस्वी में या फिर अठारह सौ पच्चीस ईस्वी में। एशियाटिक लिथोग्राफी प्रेस जो कोलकाता में एस्टेब्लिश होगी उसका संबंध होगा 1884 से। आप जानते हैं अठारह सौ इक्यासी के आसपास मूल रूप से किसका जन्म होता है जोड़ासांको में? अठारह सौ इक्यासी के आसपास किसका जन्म हो जाएगा? तो आप जानते हैं अठारह सौ इक्यासी के आसपास जो जन्म होगा वो किसका होगा? इक्यासी के आसपास, इकसठ के आसपास तो सीधे सीधे बाबा जी का जन्म होता है, जिन्हें हम लोग रविन्द्रनाथ टैगोर के नाम से जानते हैं। आप जानते होंगे कि सात मई का लगभग लगभग वो दिन होता है ना, सात मई अठारह सौ इकसठ। हाँ, तो जोड़ासांको बंगाल में मूल रूप से रविंद्र बाबा का जन्म होता है। देवेंद्रनाथ के सबसे छोटे पुत्र होते हैं रविन्द्रनाथ। और अठारह सौ चौरासी के आसपास एशियाटिक लिथोग्राफी प्रेस की स्थापना हो जाती है अठारह सौ चौरासी ईस्वी के आसपास।
कोलकाता की बात हो रही है, राइट आंसर ए के साथ लगाइएगा। बढ़ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या दस आपसे कह रहा है, अमेरिका से सेरीग्राफी का प्रचलन प्रारंभ हुआ किस सन में? 1930 में, अच्छा 1935 दिया गया है, अठारह सौ चौरानवे दिया गया, 1940 दिया गया, 1930 दिया गया। अमेरिका में जो सेरोग्राफी का प्रचलन होता है 1930 से 1940 के आसपास होता है, तो राइट आंसर डी के साथ लगाइएगा। 30 से 40 स्टार्टिंग वर्ष ही लिया जाता है, तो इसलिए राइट आंसर डी लगा लीजिए, 1930 लगा लीजिए। 30 से 40 के मध्य मूल रूप से प्रचलित होता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 11 आपसे क्या कह रहा है? 11 नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है, भारत में वह प्रथम व्यक्ति कौन था जिसने सेरोग्राफी पद्धति अपनाया? ऑप्शन में परमजीत सिंह का नाम है, अमिताभ दास का नाम है, दत्तात्रेय आप्टे का नाम है और के जी सुब्रमण्यम का नाम है। तो भारत में प्रथम व्यक्ति है जिसने सेरोग्राफी मूल रूप से अपनाया, एडॉप्ट किया, मूल रूप से उसका नाम होता के जी सुब्रमण्यम। के जी सुब्रमण्यम डी के साथ आंसर्स लगाना पड़ेगा, D is the right answers बनेगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या बारह आपसे क्या कह रहा है? आपसे प्रश्न बारह जो है डिमांड कर रहा है कि छापे खाने की मशीन द्वारा चित्र को छापने की विधि क्या कहलाती है। ऑप्शंस में ओलियोग्राफ है, लिनोकट है, एचिंग है, वुडकट है। अगर छापा खाना की मशीन से छाप दिया जाए डाटा तो उसे हम लोग ओलियोग्राफी के नाम से जानेंगे। A is the right answer बनेगा, याद रखना। आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या तेरह आपसे पूछा जा रहा है, सोमनाथ होर दिल्ली पॉलिटेक्निक में प्राध्यापक बनकर के किस सन में आते हैं? 1950 में, उन्नीस सौ सत्तावन में, उन्नीस सौ अट्ठावन में या फिर उन्नीस सौ इक्यावन में। सोमनाथ होर की बात हो रही है, दिल्ली पॉलिटेक्निक में उन्होंने काम किया है कब? तो मूल रूप से इनका संबंध किस सन का रहा है? तो आप देखेंगे 1958, उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी के आसपास ये आते हैं, तो राइट आंसर बी के साथ बनेगा, उन्नीस सौ अट्ठावन is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या चौदह आपसे कह रहा है, चौदह नंबर क्वेश्चन में कह रहा है, मुंबई में वाई के शुक्ल 1940 ईस्वी से ग्राफिक कलाओं में कार्य कर रहे थे, इनकी शिक्षा प्राप्त हुई है। तो वाई के शुक्ल मूल रूप से कहाँ से शिक्षित हुए हैं, कहाँ पढ़ के आए हैं? इटली से, जापान से, जर्मनी से, चीन से। राइट आंसर आप क्या लगाएंगे? चारों ऑप्शंस देखने के बाद जहाँ से मूल रूप से राहुल गांधी की माता जी का संबंध है वहीं से मूल रूप से ये भी पढ़ के आए हैं। तो राइट आंसर्स ए के साथ लगाइएगा, Italy is the right answer हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या पंद्रह आपके स्क्रीन पे है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, इनग्रेविंग, एचिंग, एक्वांटिंग, मेजोंटिंग इत्यादि तकनीकी किससे संबंध रखती हैं? तो ये चारों तकनीकियां मूल रूप से किससे रिलीफ प्रोसेस से संबंध रखती हैं, प्लेनोग्राफी प्रोसेस से संबंध रखती हैं, इंटेग्लियो प्रोसेस से संबंध रखती हैं या फिर सेरीग्राफी प्रोसेस से संबंध रखती हैं। तो इनग्रेटिंग, एचिंग, इक्वांटिंग, मेंजोंटिंग की अगर बात करें तो इनका संबंध जो है इंटेग्लियो प्रोसेसिंग से रहता है। बी के साथ आंसर्स लगाना होगा, B is the right answer हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 16 आपकी स्क्रीन पे आने वाला है। 16 नंबर क्वेश्चन कह रहा है, अमेरिका में सेरीग्राफी प्रिंटिंग का विकास हुआ। सेरीग्राफी प्रिंटिंग का विकास किस सन में होता है? ऑप्शंस में नाम दिया गया है उन्नीस सौ तीस चालीस के मध्य हुआ, चालीस सत्तर के मध्य हुआ, साठ पैंसठ के मध्य हुआ, पैंतीस साठ के मध्य हुआ। अभी ये क्वेश्चन आया था सेरीग्राफी यानी सिल्क स्क्रीन पेंटिंग की जो विकास होती है हमने बताया था 1930 से 40 के मध्य हुआ है। तो राइट आंसर ये लगाइएगा, वहाँ पे 1930 आंसर्स बना था ना, हाँ बिल्कुल इज the right answers लगाइए। बढ़ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 17 आपसे कह रहा है कि आज के युग में किसी भी प्रिंटिंग के आर्ट वर्क को तैयार करने में, पेज सेटिंग और डिजाइनिंग में तथा किसी भी आर्ट वर्क को करने की क्षमता कौन रखता है? कंप्यूटर रखेगा, लिथियोग्राफी रखेगा, कैमरा रखेगा या फिर फ्लेक्सोग्राफी रखेगा। तो चाहे पेज सेटिंग की बात हो, डिजाइनिंग की बात हो या फिर आर्ट वर्क करने की क्षमता की बात हो, ये सारा का सारा काम आप जानते होंगे, इसको चार्ल्स बेबेज ने तैयार किया था। राइट आंसर कंप्यूटर होगा, A is the right answer बनेगा। बढ़ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या अट्ठारह आपसे पूछ रहा है कि भारत में सर्वप्रथम प्रिंटिंग प्रेस कहाँ स्थापित किया गया? ऑप्शंस में गोवा है, पुणे है, मुंबई है, हैदराबाद है। आप जानते हैं कि भारत में सबसे पहले प्रिंटिंग प्रेस की अगर बात होगी तो प्रमोद सावंत का गोवा जिम्मेदार होगा। A is the right answer हो जाएगा। गोवा के वर्तमान पीएम कौन है? प्रधानमंत्री क्या सीएम यार चीफ मिनिस्टर को कौन है? प्रधानमंत्री तो नरेंद्र मोदी हैं। क्यों? क्योंकि वो राज्य है, ये जो है देश होता है, देश का प्रधानमंत्री होता है, राज्य का मुख्यमंत्री होता है। हालांकि आप जानते हैं राज्य छोटा होता है तो छोटे रूप में जो है, जैसे गांव के लेवल पे प्रधान होता है, उच्च स्तर पे और आगे आप बढ़ेंगे तो वहाँ पे जिला पंचायत अध्यक्ष होता है, उसके बाद ऐसे और आगे आप बढ़ेंगे तो ये सब मुखिया होते हैं। ऐसे राज्य का मुखिया आप जानते हैं, शासन प्रशासन का पूरा बागडोर मुख्यमंत्री के हाथ में होता है। और अगर देश की बात करते हैं तो मुख्य जो है नाम मात्र का प्रधानमंत्री नहीं, राष्ट्रपति होता है। बाकी तो आप जानते हैं देश का सर्वोच्च कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है, नाम मात्र का राष्ट्रपति भी होता है। प्रश्न संख्या 19 की अगर बात करते हैं, मुंबई में प्रेस की स्थापना कब होती है? पंद्रह सोलह में, अट्ठारह अट्ठारह में, सोलह सोलह में, सोलह बत्तीस में। आप देखेंगे मुंबई की बात हो रही है, प्रेस की बात हो रही है, उद्धव सरकार थी, अब एकनाथ शिंदे की है। सोलह सोलह राइट आंसर्स लगा लीजिए, बीस राइट आंसर्स हो जाएगा। प्रश्न संख्या बीस की बात हो रही है, बीस नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है, प्रारंभ में छपाई के लिए किन मशीनों का प्रयोग होता था? धातु की, लकड़ी की, पत्थर की, हड्डी की। आप जानते हैं स्टार्टिंग काल में जो है लकड़ी पे छपाई होती थी, लकड़ी की मशीनें आती थी, उससे मोहर मार के काम चलता था। चीन में इसका डाटा सबसे पहले स्टार्ट होता है। तो सी के साथ आंसर्स लगा लीजिएगा। बढ़ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 21 की बात हो रही है, पूछ रहा है छपाई के बाद कागज को स्याही से अलग कर ट्रेडल मशीन का वह कौन सा भाग काम करता था? ऑप्शंस में है बेलन, फीडवार्ड, पावदान या फिर ग्रिपर्स। मूल रूप से छपाई के बाद कागज को स्याही से अलग कर ट्रेडल मशीन का वह कौन सा भाग जो है काम में आता था? तो कौन सा भाग काम में आता था जिसे हम लोग ग्रिपर्स के नाम से जानते हैं, वही मूल रूप से काम में आता था उसे हटाने के लिए। तो राइट आंसर ग्रिपर्स बनेगा, D is the right answer हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 22 आपसे कह रहा है लिथियोग्राफी प्रिंटिंग के लिए किस कागज़ का प्रयोग किया जाता है? मिस्तर कागज़ का, लेजर प्रेजर का, बैंक पेपर का या फिर बॉन्ड पेपर का। लिथियोग्राफी प्रिंटिंग की बात हो रही है तो लिथियोग्राफी प्रिंटिंग में मूल रूप से मिस्तर कागज़ का प्रयोग किया जाएगा, तो मिस्तर कागज़ लगा लीजिए, A is the right answer यहाँ पे बन रहा है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 23 आपसे पूछ रहा है पानी और तेल के वैमनस्य के सिद्धांत पर आधारित है। लिथियोग्राफी प्रिंटिंग है, कोलोटाइप प्रिंटिंग है, थर्मोग्राफी प्रिंटिंग है या फिर लेजर प्रिंटिंग है। पानी और तेल के वैमनस्य के सिद्धांत पे मूल रूप से जो कार्य करता है उसे हम लोग लिथियोग्राफी प्रिंटिंग कहते हैं। तो आपको राइट आंसर फर्स्ट के साथ लगाना होगा, lithography printing is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 24 आपसे कह रहा है सर्वप्रथम लकड़ी के गुटके बना करके मुद्रण प्रारंभ किया गया था चीन में, भारत में, जापान में या फिर इंग्लैंड में। अभी जस्ट हमने देखा था क्वेश्चन कौन सा कि मूल रूप से छपाई के लिए किन मशीनों का प्रयोग होता है, तब कहा गया था लकड़ी की मशीनों का प्रयोग होता है। तो बिल्कुल चीन में ऐसा जो है गुटका बना करके मुद्रण का काम यानी छपाई का काम किया जाता था। राइट आंसर सी के साथ लगा लीजिए। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 25 की बात होगी। 25 नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है वर्तमान में लकड़ी के स्थान पे ब्लॉक बनाए जाते हैं मिट्टी से, प्लास्टिक से, पत्थर से, धातु की प्लेट से। आप देखेंगे तो लकड़ी के स्थान पे ब्लॉक बनाए जाते हैं किसके, तो लकड़ी के स्थान पे जो ब्लॉक बनाए जाते हैं आप देखे होंगे छपाई के कारखानों में आजकल जो है धातु की प्लेटें लगती हैं, तो राइट आंसर डी का बनेगा, एल्युमिनियम की प्लेटें होती हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 26 कह रहा है लिथियोग्राफी के आविष्कारक थे, ऑप्शंस में बेर्नियन भी हैं, भीमजी पारेख भी हैं, गटेनबर्ग भी हैं और फ्रेडरिक कोएनिंग भी हैं। लिथियोग्राफी का आविष्कारक पूछा जा रहा है। लिथियोग्राफी के आविष्कारक की अगर बात होगी तो बेर्नियन राइट आंसर्स बनेंगे, A is the right answers लगा लीजिएगा, Bernian is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 27 आपसे क्या कह रहा है, लिथियोग्राफी का नामकरण 1813 में किया, रंगल्स ने किया, एच बैक्स ने किया, जेम्स वाट ने किया या फिर गटेनबर्ग ने किया। लिथियोग्राफी का नामकरण 1813 ईस्वी के आसपास मूल रूप से किसके द्वारा, एच बैक्स के द्वारा किया जाता है। तो आपको राइट आंसर सी के साथ लगाना होगा, C is the right answer यहाँ पे बनेगा। प्रश्न संख्या 28 की बात करते हैं। 28 नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है किस प्लेट को निगेटिव के द्वारा एक्सपोज करते हैं, पॉलिस्टर प्लेट को, जस्ते की प्लेट को, वाइपोन की प्लेट को या फिर पीएस प्लेट को। तो कौन सा प्लेट निगेटिव के द्वारा एक्सपोज होता है? तो निगेटिव के द्वारा एक्सपोज होने वाला प्लेट वाइपोन प्लेट होता है। राइट आंसर बी के साथ बनेगा, Vipon plate is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 29 आपकी स्क्रीन पे है। 29 नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि सिल्क या नायलॉन द्वारा महीन कपड़ा लकड़ी के फ्रेम में कस दिया जाता है, ऐसा किस पद्धति में अपनाया जाता है? फ्लेक्सोग्राफी में, होलोग्राम में, लेजर प्रिंटिंग में या फिर सिल्क स्क्रीन प्रिंटिंग में। तो महीन कपड़ा लकड़ी के फ्रेम में कस दिया जाता है, ऐसा कारनामा कहाँ? तो सिल्क स्क्रीन प्रिंटिंग में किया जाता है। D is the right answer होगा, silk screen printing is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। आप जानते हैं 125 क्वेश्चंस साथ में रहेंगे। 30 नंबर क्वेश्चंस पे आप पहुंच चुके हैं। पूछा जा रहा है स्टेनलेस के आधार पे किस पेंटिंग प्रोसेस का विकास हुआ है। ऑप्शंस में सिल्क स्क्रीन प्रिंटिंग का है, ऑफसेट प्रिंटिंग का है, लिथोग्राफी का है, लेजर प्रिंटिंग का है। राइट आंसर्स क्या होगा? स्टेनलेस के आधार पर मूल रूप से किस प्रिंटिंग प्रोसेस का विकास होता है? तो आप जानते हैं सिल्क स्क्रीन प्रिंटिंग का विकास ऐसे हुआ है। तो राइट आंसर ए के साथ लगा लीजिएगा। स्टेसिल के आधार पे कौन सी पेंटिंग? तो सिल्क स्क्रीन पेंटिंग आती है। A is the right answer बनेगा। बढ़ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 31 आपकी स्क्रीन पे है। इकतीस नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है सिलोफिन, प्लास्टिक की थैली, दूध हुआ कोल्ड ड्रिंक्स और पैकेट किए गए पाउच इत्यादि छापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो चाहे वो प्लास्टिक की थैलियां छपाए, चाहे सेलोफिन छपवाए, चाहे वो दूध, कोल्ड ड्रिंक्स आदि डाटा छपवाए, मूल रूप से किसका प्रयोग होगा? फ्लेक्सोग्राफी का होगा, इंटेग्लियो का होगा, कैमरा का होगा या फिर लिथोग्राफी का होगा। तो आप जानते हैं कि इन सबको करने के लिए मूल रूप से फ्लेक्सोग्राफी का प्रयोग होता है। तो राइट आंसर आपको फ्लेक्सोग्राफी यानी ए इज the लगाना होगा। A is the right answers बन भी रहा है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 32 की बात होगी। 32 में क्या कह रहा है? 32 में आपसे कह रहा है सजावटी कागज, सजावटी कागज छापना हो या फिर बिजनेस कार्ड छापना हो या फिर निमंत्रण कार्ड छापना हो या फिर विजिटिंग कार्ड जिसे कहा जाता है, ग्रीटिंग कार्ड छापना हो, आज छापने का प्रयोग कैसे होगा? तो थर्मोग्राफी में होगा, फ्लेक्सोग्राफी में होगा, लिथोग्राफी में होगा या फिर इंटेग्लियो में होगा। तो सजावट, कागज छापना, बिजनेस कार्ड छापना, इन सब में मूल रूप से किसका प्रयोग आप जानते हैं? थर्मोग्राफी का होता है। तो राइट आंसर थर्मोग्राफी यानी ए is the right answers लगाना होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 33 की बात होगी। 33 नंबर क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा छपाई वाला कागज है? ऑप्शंस में है parchment paper, bond paper, loan paper या फिर लेजर पेपर। छपाई वाला कागज कौन सा है? आप चारों ऑप्शंस देखने के बाद पार्चमेंट पेपर पे राइट आंसर्स लगाना। A is the right answers बनेगा। छपाई वाला कागज पार्चमेंट पेपर होता है। अच्छा, एक क्वेश्चन अगला पूछा जाएगा, बहुत पतला और पानी को सोखने वाला कागज कौन सा होता है? ज़्यादातर लोग इसे प्रयोग करते हैं, आप जानते होंगे ओनियन पेपर कहा जाएगा, क्रीम वॉल पेपर कहा जाएगा, एंटिक पेपर कहा जाएगा या फिर टिश्यू पेपर कहा जाएगा। तो पानी को सोखने वाला कागज मूल रूप से टिश्यू पेपर कहलाता है। D is the right answer बन जाएगा, tissue paper is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 35 आपसे कह रहा है, कौन सा कागज टंकण कार्य के लिए प्रयुक्त होता है? टंकण वाली मशीन में कौन सा कागज? पोस्टर पेपर होता है, टाइप पेपर होता है, आर्ट पेपर होता है या फिर मैपलिथो पेपर होता है? तो टंकण कार्य या टंकण वाली मशीन में मूल रूप से टाइपिंग पेपर का प्रयोग होता है। सी के साथ आंसर्स लगाइए। बढ़ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। प्रश्न संख्या 36 आपसे कह रहा है, कागज का आविष्कार किस देश में हुआ है? कागज का आविष्कार किस देश में? मिस्र में, भारत में, यूनान में, चीन में। चारों ऑप्शंस पढ़ने के बाद आप राइट आंसर्स क्या लगाएंगे? वांग पांग चुंग चुंग, राइट आंसर्स चीन लगाना होगा। D is the right answer बनेगा, बिल्कुल D is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 37 की बात होगी। सैंतीस नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है, हिस्ट्री ऑफ वार नामक पुस्तक के लेखक कौन है? हिस्ट्री ऑफ वार नामक पुस्तक किसने लिखा है? यूमेंस ने लिखा है, ओरिएंटो बुल्स ने लिखा है, चरस ने लिखा है या फिर नियार्कस ने लिखा है। तो हिस्ट्री ऑफ वार नामक पुस्तक को लिखने का काम किसका रहा है? हिस्ट्री ऑफ वार लिखने का काम ओस्ट्रियोबुलस का रहा है। राइट आंसर आपको सी के साथ लगाना होगा और Aristobulus is the right answer, यानी C is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 38 आपसे कह रहा है, क्या प्रीहिस्टोरिक पेंटिंग नामक पुस्तक के रचयिता कौन हैं? ऑप्शंस में प्रोफेसर जुनेर हैं, डी एच गार्डन हैं, पंचानन मित्र हैं और वांड्रिक हैं। आप जानते हैं प्रीहिस्टोरिक पेंटिंग के रचयिता कौन? तो प्रीहिस्टोरिक पेंटिंग को लिखने का काम वांड्रिक महोदय का रहा है। D is the right answer बन रहा है। प्रीहिस्टोरिक इंडिका नहीं, प्रीहिस्टोरिक पेंटिंग पूछा गया है तो वांड्रिक होंगे राइट आंसर्स। बढ़ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे प्रीहिस्टोरिक इंडिका का ही पूछ लिया गया। प्रीहिस्टोरिक इंडिका पुस्तक किसकी है? डब्ल्यू एंडरसन की है, जुनेर की है, स्टुअर्ट पिगॉट की है, इनमें से कोई नहीं। आप जानते हैं प्रीहिस्टोरिक इंडिका पुस्तक किसकी होती है? प्रीहिस्टोरिक इंडिका पुस्तक स्टुअर्ट पिगॉट की होती है, स्टुअर्ट पिगॉट की होती है। आप जानते होंगे इंडियन स्कल्पचर पेंटिंग होती है, उसको लिखने का काम अर्नेस्ट बेनफील्ड हैबले का होता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 40 आपसे क्या कह रहा है, देहाती बांस से बनाई गाड़ियां चित्रित हैं। तो देहाती बांस से बनाई गई गाड़ियां मूल रूप से कहाँ चित्रित? होशंगाबाद में है, मंदसौर में है, आदमगढ़ में है, मानिकपुर में है या फिर मानिकपुर। तो देहाती बांस की जो गाड़ियां बनाई जाती हैं, ऐसा चित्र मूल रूप से मंदसौर में पाया जाता है, मध्य प्रदेश का हिस्सा होता है। सी के साथ आंसर्स लगाइए। बढ़ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इकतालीस नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है, सर्वप्रथम मनुष्य का रासायनिक आविष्कार था। मृण मूर्ति बनाया, टेराकोटा बनाया, भांड बनाया या फिर हथियार बनाया। तो मनुष्य सबसे पहले रासायनिक आविष्कार में भांड का निर्माण करेगा। याद रखना राइट आंसर बी के साथ बनेगा, भांड is the right answer.
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, वास्तु निर्माण की कला का विकास किल कला में हुआ है? मध्य पाषाण काल में हुआ, पूर्व पाषाण काल में हुआ, उत्तर पाषाण काल में हुआ या फिर आधुनिक काल में हुआ? तो वस्तु निर्माण की कला का विकास जो माना जाता है मूल रूप से कहाँ से माना जाता है? उत्तर पाषाण काल से माना जाता है। राइट आंसर आपको बी के साथ लगाना होगा, B is the right answer बनेगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 43 की बात होगी। पूछ लिया गया गृह निर्माण की कला का उदय किस काल में हुआ है? गृह निर्माण यानी घर निकेतन का कार्य कहाँ हुआ है? पूर्व पाषाण काल में हुआ, कांस्य काल में हुआ, मध्य पाषाण काल में हुआ, उत्तर पाषाण काल में हुआ। तो गृह निर्माण यानी घर बनाने का काम मूल रूप से कहाँ पे दिखाई देता है? उत्तर पाषाण काल की अच्छी विशेषता मानी जाती है गृह निर्माण की कला। D is the right answer लगाइए। बढ़ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या चौवालीस आपसे कह रहा है, उत्तर पाषाण काल में मानव अपने घरों का निर्माण किया, चूना पत्थर से किया, ईंटों से किया, मिट्टी से किया या फिर घास फूस और मिट्टी से किया। तो उत्तर पाषाण काल में जो घर निर्माण का कार्य होगा आप जानते हैं मानव घास फूस और मिट्टी का प्रयोग करके बनाएगा। तो right answers D is the right answers बनेगा, D is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 45 की बात होगी। 45 नंबर क्वेश्चन कह रहा है, मानव ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया? कांसा का, पीतल का, तांबा का, लोहा का। मानव ने सबसे पहले जो है धातु का प्रयोग कौन सा किया? तो वह धातु कहलाती है लोहा नहीं तांबा, तांबा। B is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 46 आपसे कह रहा है, प्री हिस्ट्री ऑफ प्रागैतिहासिक, प्री हिस्ट्री ऑफ प्रागैतिहासिक काल का शाब्दिक अनुवाद सर्वप्रथम अपनी पुस्तक the archaeology and the prehistoric annals of Scotland में किसने किया? तो the archaeology and prehistoric annals of Scotland में मूल रूप से अलेक्सनी ने किया है, प्लिनी ने किया है, टेसियम ने किया या फिर डैनियल विल्सन ने किया। सबसे पहले किसने प्रयोग किया है? तो आप देखेंगे चारों ऑप्शंस, तो राइट आंसर होगा Daniel Wilson. D is the right answer बनेगा, Daniel Wilson is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 47 की बात होगी। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है, मोहनजोदाड़ो का सबसे विशाल भवन कौन सा है? जलकुंड है, बैरक है, अन्नागार है, स्नानगृह है। मोहनजोदाड़ो का सबसे विशाल यानी सबसे बड़ा वाला जो डाटा मिलेगा वो अन्नागार मिलेगा आपको। सबसे बड़े डाटा में अन्नागार का जो है छाप मिलता है, तो बी के साथ आंसर लगाइए। बढ़ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 48 आपसे कह रहा है, तांबा गलाने का कारखाना किस जगह से मिला? मोहनजोदाड़ो से मिलेगा, हड़प्पा से मिलेगा, कालीबंगा से मिलेगा या फिर लोथल से मिलेगा। तांबा गलाने का कारखाना पूछ रहा है तो आपको हड़प्पा राइट आंसर्स लगाना होगा। Harappa is the right answers बनेगा, C is the right answers लगाइए। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 49 आपसे कह रहा है, अग्निवेदिकाएं किस स्थान पर प्राप्त हुई हैं? लोथल में, कालीबंगा में, आलमगीरपुर में या फिर हड़प्पा में। तो अग्निवेदिकाओं का स्थान मूल रूप से कहाँ मिलता है? अग्निवेदिका आप जानते हैं कालीबंगा में मिलता है, तो आपको राइट आंसर्स कालीबंगा यानी C is the right answers लगाना होगा।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 50 आपसे कह रहा है, लोथल नगर का निर्माण योजना क्या था? अर्धगोलाकार था, वर्गाकार था, चतुर्भुजाकार था या फिर आयताकार था? तो लोथल नगर जो बसाया गया है, कुछ लोग वर्गाकार राइट आंसर लगाएंगे, कुछ लोग आयताकार लगाएंगे। फिलहाल हम भी आयताकार ही लगाएंगे, आयताकार ही घर पाया गया है। आगे बढ़ते हैं, आगे क्वेश्चंस क्या कह रहा है, प्रश्न संख्या 51 की। तो इक्यावन नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि लोथल किस नदी के किनारे बसा हुआ है। ऑप्शंस में भोगवा का नाम है, दशक का नाम है, समतल का नाम है और चौगांत का नाम है। तो मूल रूप से आपको भोगवा नदी राइट आंसर्स लगाना है, A is the right answers बनेगा। लोथल वही अहमदाबाद वाला बेल्ट होता है, गुजरात वाला, जिसे रंगनाथ राव मूल रूप से खोजते हैं। तो भोगवा नदी के किनारे पाया जाता है। एक के साथ आंसर लगाइए। बढ़ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या बावन आपसे कह रहा है, कालीबंगा जहां से सिंधु सभ्यता के अनेक महत्वपूर्ण अवशेष प्राप्त हुए हैं, वर्तमान में राजस्थान के किस जिले में है? ऑप्शंस में जोधपुर का नाम है, गंगानगर का नाम है, बीकानेर का नाम है और मांडू का नाम है। आप जानते हैं मूल रूप से कालीबंगा जो पाया जाता है, कालीबंगा का संबंध राजस्थान के हनुमानगढ़ जिला से होता है। हनुमानगढ़ जिला, बहुत सारी जगह जो है हनुमानगढ़ जिला आपको दिखाई देगा। घग्गर नदी के किनारे हैं, जहां से जुते हुए खेत का साक्ष्य मिलता है, लेकिन यहाँ पे हनुमानगढ़ नहीं है। तो गंगानगर राइट आंसर आप लगा लीजिए, गंगानगर राइट आंसर लगा लीजिए। हनुमानगढ़ जिला वैसे मूल रूप से माना जाता है। आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या 53 की। तो तिरपन नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि सिंधु सभ्यता का एक प्रमुख स्थल कालीबंगा के उत्खनन का कार्य किसके नेतृत्व में संपन्न हुआ? ऑप्शन में बीबी लाल हैं, रविंद्र बिष्ट हैं, सूरज भान हैं और एस एस तलवार हैं। कालीबंगा की बात हो रही है। कालीबंगा आप जानते हैं अमलानंद घोष भी रहते हैं, ब्रजवासी लाल भी रहते हैं और बी के थापर भी रहते हैं। तो तीन लोगों के नेतृत्व में काम होता है। यहाँ पे आपने देखा कि नाम क्या है, ब्रजवासी लाल। तो B B Lal right answers लगा लीजिए। फिलहाल तीन नाम आपको याद रखना होगा, अमलानंद घोष का भी नाम याद रखना होगा, ब्रजवासी लाल का भी नाम याद रखना होगा, बी के थापर का भी नाम याद रखना होगा। और उन्नीस सौ तिरपन से 1960 तक यहाँ पे कार्य चलता है, तो उन्नीस सौ तिरपन टू साठ भी याद रखना होगा। घग्गर नदी आप जानते हैं कालीबंगा के लिए जिम्मेदार होती है। जुता हुआ खेत का साक्ष्य यहाँ मिलता है, अग्निकुंड का साक्ष्य मिलता है, चूड़ियाँ मिलती हैं, अलंकृत ईंट मिलते हैं, ये सब डाटा यहाँ पे मिलता है। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या चौवन की तरफ। 54 नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि सिंचाई के लिए नहर का प्रमाण किस स्थल से प्राप्त हुआ है? मालवांड से मिला है, राखीगढ़ से मिला, रंगपुर से मिला या फिर मिताथल से मिला है। तो नहर का प्रयोग मूल रूप से सिंचाई के लिए नहर का प्रयोग कहाँ दिखाया गया है, कहाँ मिला है इसका साक्ष्य? तो मालावड़, मालावड़ राइट आंसर ए के साथ जाएगा, Malawad is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या पचपन आपसे क्या कह रहा है? पचपन नंबर क्वेश्चन कह रहा है, हड़प्पा वासियों की लिपि किस प्रकार है? वर्णात्मक है, चित्रलेखात्मक है, भावात्मक है या फिर इनमें से कोई नहीं। हड़प्पा वासियों की लिपि जो पाई जाती है मूल रूप से उसका संबंध चित्रलेखात्मक होता है, तो आपको राइट आंसर सी के साथ लगाना होगा, चित्रलेखात्मक is the right answer.
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 56 की बात होगी। छप्पन नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है, हड़प्पावासी के सबसे छोटे बाट का तौल कितने के बराबर रहा है? तेरह दशमलव दो ग्राम के, ग्यारह दशमलव पाँच ग्राम के, बारह दशमलव पच्चीस ग्राम के या फिर तेरह दशमलव चौंसठ ग्राम के। तो हड़प्पावासी में मूल रूप से जो बाट का प्रयोग किया गया उसका जो है डाटा कितना ग्राम का रहा है। हड़प्पा, अगर आप हड़प्पा की बात करेंगे तो हड़प्पा के लिए मूल रूप से कितने ग्राम, तो आप जानते होंगे इसका संबंध तेरह दशमलव चौंसठ ग्राम से रहा है। डी के साथ आंसर्स लगाना पड़ रहा है, D is the right answer है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन प्रश्न संख्या सत्तावन आपसे कह रहा है, प्रतीक शव विसर्जन का प्रमाण किस स्थल से मिला? लोथल से, हड़प्पा से, कालीबंगा से, मोहनजोदाड़ो से। तो प्रतीक शव विसर्जन का जो प्रमाण दिखाई देता है मूल रूप से लोथल से दिखाई देता है। तो आपको राइट आंसर किसके साथ? लोथल के साथ लगाना होगा। लोथल वही रंगनाथ राव जिसे खोजते हैं, भोगवा नदी किनारे होता है, उन्नीस सौ पचपन से उन्नीस सौ बासठ के आसपास खोजा जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 58 आपसे पूछ रहा है कि लोथल से प्राप्त सत्रह कब्रों में कितनी कब्रों में मूल रूप से दो दो व्यक्ति एक साथ दफनाए गए? पाँच, तीन, छः, सात। कितनी कब्र ऐसी हैं जिसमें दो दो व्यक्ति एक साथ हैं? तो आप देखेंगे कि सत्रह कब्र टोटल लोथल में पाई जाती हैं, जिनमें तीन कब्र ऐसी हैं जिसमें मूल रूप से दो दो व्यक्ति एक साथ दफनाए गए हैं। इतना डीप हमें नहीं लगता कि पूछेगा, लेकिन हो सकता पूछ ले, इसलिए आपको याद रखना है। सी के साथ आंसर लगाइए। बढ़िए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 59 आपसे कह रहा है, सिंधुवासी किस आभूषण का प्रयोग नहीं करते थे? ऑप्शंस में करधनी है, भुजबंद है, पायजेब है, निष्क है, लेकिन यहाँ पे निष्क राइट आंसर बनेगा। इसका प्रयोग ये लोग नहीं किए हैं। तो निष्क का प्रयोग सिंधुवासी के लोग नहीं करते थे, यानी इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग नहीं करते थे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या साठ आपसे पूछ रहा है कि ताम्रपाषाण संस्कृति को कहा जाता है। जोरवे संस्कृति, आहाड़ संस्कृति, कायस्थ संस्कृति, झोकर संस्कृति। ताम्रपाषाण संस्कृति का जो उपनाम होता है उसे मूल रूप से किस नाम से आप पुकारेंगे? तो जोरवे संस्कृति के नाम से उसे पुकारेंगे। ए के साथ आंसर्स लगा लीजिएगा, A is the right answers बनेगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 61 की बात हो रही है। पूछा गया निम्नलिखित में से किस वस्तु से लोहे की ढलाई कर सकते हैं? लोहे की ढलाई का संकेत कहाँ से मिला है? धातुमल से मिला, कीले से मिला, भाला से मिला या फिर चाकू से मिला? तो किस वस्तु से लोहे की ढलाई कर सकते हैं ऐसा संकेत मिला है? तो मूल रूप से ऐसा धाता धातुमल से ही मिलता है। आप जानते हैं धातुमल के द्वारा आप लोहे की ढलाई कर सकते हैं। ए के साथ आंसर्स बनेगा, A is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 62 की बात हो रही है। बासठ नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है, भीषण अग्निकांड के प्रमाण सैंधव सभ्यता के किस स्थल से मिले हैं? अग्निकांड का प्रमाण तगड़ा वाला जो है अग्निकुंड नहीं, अग्निकुंड नहीं कह रहा है, अग्निकांड मूल रूप से जहाँ पे जल गया था, कुछ डाटा जो है नुकसान हो गया था, क्षतिपूर्ति हो गया था, ऐसा साक्ष्य कहाँ मिला है? रोजदी से मिला है, कालीबंगा से मिला है, मालवाड़ से मिला या फिर लोथल से मिला। तो अग्निकांड के प्रमाण मूल रूप से कहाँ दिखाए गए हैं? तो रोजदी दिखाए गए हैं। राइट आंसर आपको रोजदी राइट आंसर लगाइएगा, A is the right answer हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 63 आपसे कह रहा है, मछली पकड़ने की कांटे किस धातु से निर्मित हैं? पत्थर से, ताम्र से, पीतल से, लोहे से। तो मछली पकड़ने के जो कांटे होते हैं वो तांबे के होते हैं। राइट आंसर सी के साथ लगाइएगा, ताम्र इज द राइट आंसर. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या चौंसठ आपसे कह रहा है, आर थर्टी सेवन नामक कब्रिस्तान किस स्थल से पाया गया? लोथल से, हड़प्पा से, मोहनजोदड़ो से या फिर कालीबंगा से। तो आर थर्टी सेवन नामक मूल रूप से कब्रिस्तान कहाँ से मिला है? आप जानते हैं हड़प्पा से मिला है। सी के साथ आंसर लगा लीजिए, C is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या पैंसठ आपसे कह रहा है, निम्नलिखित में से किस संस्कृति को सोढ़ी संस्कृति नाम दिया गया? ऑप्शंस में हड़प्पा संस्कृति है, हड़प्पा पूर्वी संस्कृति है, हड़प्पेतर संस्कृति है या फिर झोकर संस्कृति है। तो सोढ़ी संस्कृति के नाम से जो पुकारा जाता है उसे हम लोग हड़प्पा पूर्वी संस्कृति के नाम से भी जानते हैं। हड़प्पा पूर्वी संस्कृति, राइट आंसर लगाइएगा, B is the right answer बनेगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या छाछठ आपसे कह रहा है कि हड़प्पा के मकानों में प्रवेश द्वार होते थे, बीथी की ओर, राजमार्ग की ओर, सड़क विपरीत दिशा में या फिर पूर्व की ओर। तो हड़प्पा में मकान के मकानों में प्रवेश द्वार मूल रूप से कैसे होते थे? तो वीथी की ओर होते थे। राइट आंसर आप वीथी लगाइएगा, यानी A is the right answer बन जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या थर्टी सेवन, सैंतीस नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है, यह कथन किसका है कि मोहनजोदाड़ो और हड़प्पा सिंधु घाटी सभ्यता की दो जुड़वा राजधानियां थी। मोहनजोदाड़ो और हड़प्पा सिंधु घाटी सभ्यता की जो जुड़वा राजधानियां मूल रूप से किसने कह दिया? जॉन मार्शल ने, स्टुअर्ट पिगॉट ने, आर डी बनर्जी ने या फिर दयाराम साहनी ने। तो मूल रूप से ऐसा कथन कहने का काम स्टुअर्ट पिगाट का होगा, तो आपको राइट आंसर सी के साथ लगाना होगा, Stuart Piggott is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या अड़सठ आपसे कह रहा है, हड़प्पा संस्कृति का दक्षिणतर स्तर कौन सा है? सबसे दक्षिण वाला भाग आप जानते हैं महाराष्ट्र में पाया जाता है, तो उसका नाम दाइमाबाद होगा। दाइमाबाद यानी C is the right answer. Narmada नदी के पीछे वाला बेल्ट होता है दाइमाबाद, अहमदाबाद नहीं, अहमदनगर जिला में स्थित है दाइमाबाद। अच्छा, उत्तर वाला पूछ ले तो आप जानते हैं मांडा होता है, पश्चिम वाला पूछ ले तो सुतका गिंडोर होता है, पूरब वाला पूछ ले तो आलमगीरपुर मेरठ होता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 69 आपसे कह रहा है, हड़प्पा के पतन के पश्चात उदय हुआ था कब्रिस्तान की संस्कृति, झोकर संस्कृति, झाकर संस्कृति या फिर उपयुक्त सभी।
तो हड़प्पा के पतन के पश्चात मूल रूप से सभी संस्कृतियां एक साथ आती हैं। राइट आंसर आप डी के साथ लगा लीजिएगा, D is the right answer बन जा रहा है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या सत्तर आपसे कह रहा है कि सिंधुवासी अपने खेत की सिंचाई करते थे नहर से, कुआं से, नलकूप से, नदी से। आप जानते हैं सिंधु घाटी के लोग नदियों से अपना प्रयोग करते थे खेती किसानी, तो राइट आंसर आपको डी के साथ लगाना होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या इकहत्तर आपसे कह रहा है सिंधुवासी, सिंधुवासी की गलियों की चौड़ाई कितनी थी? छः फीट, तीन फीट, पाँच फीट, चार फीट। सिंधु घाटी में जो गली पाई जाती थी, गलियों की चौड़ाई जो है तीन फीट बताई जाती है, तो सी के साथ आंसर लगाइएगा, तीन feet is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या सेवेंटी टू, बहत्तर नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है दुसाला ओढ़े योगी की मूर्ति किस खुदाई से प्राप्त हुई है? ऑप्शंस में रामगढ़ का नाम है, मोहनजोदड़ो का नाम है, मिस्र का नाम है और मेसोपोटामिया का नाम है। तो दुसाला ओढ़े योगी की जो मूर्ति होती है मूल रूप से उसका संबंध किससे होता है? तो मृतकों का टीला मोहनजोदाड़ो से होता है। सी के साथ आंसर लगाइएगा, C is the right answer हो जाएगा। जहाँ पे विशाल स्नानागार मिलता है, महाविद्यालय मिलते हैं, सोलह मकानों का बैरक मिलता है, बहुत सारे डाटा मिलते हैं, वहीं से मूल रूप से दुसाला ओढ़े योगी की मूर्ति भी मिलती है। प्रश्न संख्या सेवेंटी थ्री की बात होगी, तिहत्तर नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है हड़प्पा में मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का प्रयोग हुआ था? ऑप्शंस में सफेद रंग है, लाल रंग है, काला रंग है, पीला रंग है। हड़प्पा में मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का प्रयोग हुआ है? तो ज़्यादातर रंग का जो प्रयोग हुआ उसे हम लोग किस नाम से जानेंगे? तो लाल रंग, जिसे हम लोग गेरुआ रंग के नाम से भी जानते हैं। सी के साथ आंसर्स बनाना पड़ेगा, लाल रंग is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या सेवेंटी फोर, चौहत्तर नंबर क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है? कह रहा है बहुजन हिताय बहुजन सुखाय की प्रवृत्ति से बौद्ध जो है उपजे बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार देश विदेश में हुआ है। यह धर्म अल्प समय में क्यों लोकप्रिय हो गया? लोग भाषा को स्वीकार किया इसलिए, समानता को स्वीकार किया इसलिए, आदर्श नेतृत्व के लिए या फिर सर्वभूमि प्रेम के लिए। तो बहुजन हिताय बहुजन सुखाय की प्रवृत्ति से जो मूल रूप से धर्म चलता है, जिसे हम लोग बौद्ध धर्म के नाम से जानते हैं, वो लोकप्रिय होता है आदर्श नेतृत्व के चलते। राइट आंसर सी के साथ बन जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 75 आपसे कह रहा है भारत यात्रा में कौशाम्बी में चंदन से बनी हुई बुद्ध की मूर्ति किसको मिलती है? तो कौशाम्बी में चंदन से बनी हुई मूर्ति हुएनसांग को मिलेगी, वास्को डी गामा को मिलेगी, फाहियान को मिलेगी या फिर बुलफ को मिलेगी। चारों ऑप्शंस देखने के बाद आप राइट आंसर किसे लगाएंगे? तो भारत में यात्रा मतलब भारत यात्रा में कौशाम्बी से चंदन की बनी बुद्ध की मूर्ति हुएनसांग को मिलेगी। राइट आंसर हुएनसांग लगाइएगा, A is the right answer बन जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या सेवेंटी सिक्स कह रहा है शिव जी की मूर्ति नटराज के रूप में दक्षिण के मंदिरों में पाई जाती है। बंगाल में ऐसी ही मूर्ति को क्या नाम दिया जाता है? तो बंगाल में उसे त्रिमूर्ति कहेंगे, बोधिसत्व कहेंगे, शिवतांडव कहेंगे या फिर नेत्रेश्वर कहेंगे। आप जानते हैं कि बंगाल में ऐसी मूर्तियों को जो नटराज के मूर्ति जो है रूप में रहती हैं उसे नेत्रेश्वर नाम दिया जाता है। तो सी के साथ आंसर बनेगा Nityeshwar is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या सतहत्तर आपसे कह रहा है, क्या कह रहा है? बाल कला का सर्वप्रथम प्रयोग किससे किया या किसने किया?
कोराडोरांस्की ने किया, जेम्स सॉल्बी ने किया, डब्ल्यू वोल्गवा ने किया या फिर इनमें से कोई नहीं। तो बाल कला का सर्वप्रथम प्रयोग मूल रूप से किसके द्वारा? बाल कला का सर्वप्रथम प्रयोग जो है मूल रूप से कोराडोल्की के द्वारा किया जाता है। ए के साथ आंसर लगाइए। बढ़ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या seventy eight, seventy eight number question कह रहा है कोराडोल्स्की कहाँ के निवासी थे? ऑप्शन में है चीन, भारत, नेपाल, इटली। चारों ऑप्शन देखने के बाद आप राइट आंसर किसे लगाएंगे? Italy is the right answer बनेगा, D is the right answer हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 79 आपसे कह रहा है बाल कला के नहीं, बाल कला में क्रियात्मक प्रवृत्ति और सौंदर्य भावना को सर्वप्रथम अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में किस विद्वान ने स्वीकार किया? ऑप्शंस में नाम है सीजेक ने, तीसियन ने, हुक्साई ने या फिर गोहार्थ ने। तो बाल कला में क्रियात्मक प्रवृत्ति का और सौंदर्य भावना को सर्वप्रथम अठारह सौ सत्तानवे में किस बौद्ध जो है विद्वान ने स्वीकार किया है? तो ऐसा मूल रूप से डाटा स्वीकार करने का काम सीजेक महोदय का रहा है। ए के साथ आंसर्स लगाइए। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। 80 नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है सीजेक कहाँ के थे? जापान के थे, ऑस्ट्रिया के थे, इंग्लैंड के थे या फिर बर्मा के थे? अगर सीजेक की आप बात करेंगे तो इनका संबंध ऑस्ट्रिया से होता है। राइट आंसर सी के साथ बनेगा, C is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 81 आपसे कह रहा है बच्चों को आगे बढ़ने दो, विकसित होने दो तथा परिपक्व होने दो, यह उक्त कथन जो है मूल रूप से किस विद्वान ने कहा? तो बच्चा आगे बढ़े, विकसित हो और परिपक्व हो, बोइला ने कहा, सीजेक ने कहा, लिचवार्क ने कहा या फिर होगार्थ ने कहा। यह कथन किसका है? चारों ऑप्शंस देखने के बाद सीजेक के साथ आंसर्स लगाइएगा, C is the right answers हो जाएंगे। वही सीजेक जिन्हें आपने अभी देखा कि ऑस्ट्रिया के निवासी थे। अगला क्वेश्चन बयासी नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है स्टडीज ऑफ चाइल्डहुड के लेखक कौन थे? ऑप्शंस में स्टडीज ऑफ चाइल्डहुड के लिए आर्चर का नाम है, आनंद कोडेश कुमार स्वामी का नाम है, पर्सी ब्राउन का नाम है, जेम्स सल्की का नाम है। स्टडीज ऑफ चाइल्डहुड के लिए आप किसे जिम्मेदार मानते हैं? Studies of childhood James Sulky की अच्छी रचना है, सली, जेम्स सली या जेम्स सल्की जैसा लिखा रहे, जेम्स सली यहाँ पे लिखा है तो डी के साथ आंसर्स लगाइएगा, James Sully is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 83 की बात होगी। पूछा गया चाइल्ड आर्ट के लेखक कौन है? चाइल्ड आर्ट डब्ल्यू बोइला है, सीजेक है, कोराडोरोंकी है, फिर चिल वार्क है। चाइल्ड आर्ट की अगर बात करते हैं तो चाइल्ड आर्ट के लिए डब्ल्यू बोइला जिम्मेदार है। A is the right answer बनेगा, W Boila is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 84, 84 नंबर क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है? बालक में दृश्यात्मक यथार्थ की प्रवृत्ति किस उम्र में दिखाई देती है? दृश्यात्मक यथार्थ कब? 9-10 वर्ष में, 22-23 वर्ष में, 15-16 वर्ष में, 20-22 वर्ष में। बालक में दृश्यात्मक यथार्थ की अगर बात होगी तो राइट आंसर होगा 9 और 10 वर्ष, तो राइट आंसर फर्स्ट के साथ लगाना पड़ेगा, लगभग 9-10 साल, A is the right answer हो जाएगा।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 85 की बात होगी। 85 में क्या पूछा गया? पूछा गया बाल्यकाल में अभिव्यक्ति के लिए सहायक है। ऑप्शंस में बाह्य प्रेरणा है, सदृश प्रेरणा है, आंतरिक प्रेरणा है, इनमें से कोई नहीं है। बाल कला में अभिव्यक्ति के लिए सहायक कौन सा है? तो बाल कला में अभिव्यक्ति के लिए मूल रूप से आप जानते हैं आंतरिक प्रेरणा सहायक होता है। आंतरिक प्रेरणा अगर मिलेगी तो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। बी के साथ आंसर्स लगाइए। बढ़ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 86 की बात होगी। 86 में आपसे कह रहा है कि बाल कला को सच्ची अभिव्यक्ति किसने माना है? बाल कला को सच्ची अभिव्यक्ति के के जयवानी ने माना, ई वी हेवले ने माना, यामिनी रंजन राय ने माना या फिर रामविलास शर्मा ने माना। तो बाल कला को सच्ची अभिव्यक्ति मानने का काम मूल रूप से के के जसवानी का रहा है। के के जसवानी यानी A is the right answers बन रहे हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। हम लोग प्रैक्टिस पेपर सॉल्व कर रहे हैं और प्रैक्टिस पेपर में आप जानते हैं 125 क्वेश्चंस थे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। सत्तासी नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि बालक की कला सुनिश्चित कलात्मक क्रिया के रूप में विकसित हुई है, लगभग 20 वर्ष में, लगभग 5 वर्ष में, लगभग 10 वर्ष में, लगभग 15 वर्ष में। तो बालक की कला सुनिश्चित कलात्मक क्रिया के रूप में कब विकसित हुई है? चारों ऑप्शंस पढ़ने के बाद लगभग 15 वर्ष लगाइएगा। D is the right answers हो जाएगा। D is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। प्रश्न संख्या 88 आपसे क्या कह रहा है? कह रहा है बच्चों की कला नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? ऑप्शंस में है कोराडोरंकी हैं, होगार्थ हैं, सीजेक हैं और जो है लिचवार्क है। बच्चों की कला नामक पुस्तक के लेखक मूल रूप से कौन माने जाते हैं? तो बच्चों की कला के लिए जो जिम्मेदार हैं उनका नाम है Koradoranki. Koradoranki is the right answer बनेंगे। Koradoranki is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 89 आपसे कह रहा है, 89 क्या कह रहा है? जनजातियों की परंपरा से जुड़ी कलाकृतियां कहलाती हैं, ट्राइबल आर्ट कहलाती हैं, क्लासिकल आर्ट कहलाती हैं, फोक आर्ट कहलाती हैं या फिर चिल्ड्रन आर्ट कहलाती हैं। तो जनजातियों की परंपरा से जुड़ी कलाकार जो है कलाकृति मूल रूप से क्या मानी जाती है? ट्राइबल आर्ट मानी जाती है। राइट आंसर आपको फर्स्ट के साथ लगाना होगा। A is the right answer हो जाएगा। A is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 90 आपसे क्या कह रहा है? कह रहा है आदिवासी लोगों के जीवन में आवश्यकताएं होती हैं, असीमित होती हैं, आधुनिक से परिपूर्ण होती हैं, सीमित होती हैं या फिर इनमें से कोई नहीं। आदिवासी लोगों के जीवन में आवश्यकताएं कैसी होती हैं? तो आदिवासी लोगों के जीवन में असीमित नहीं सीमित आवश्यकताएं होती हैं, सीमित। B is the right answer लगाइएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 91 आपसे कह रहा है कि भील, मीणा, गसरिया इत्यादि जनजातियां किस प्रदेश की प्रमुख रूप से निवास करती हैं? उत्तर प्रदेश में, हरियाणा में, राजस्थान में, पंजाब में। अगर भील, मीणा और गसरिया की बात होगी या फिर गरासिया की बात होगी तो इनका संबंध अशोक गहलोत वाले राज्य से होगा, यानी राजस्थान से होगा। B is the right answer लगाइएगा। बढ़ चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 92 की बात होगी। 92 में कह रहा है बर्तन में नहीं मिट्टी के बर्तनों पर विभिन्न प्रकार की चित्रकारी के प्रमाण मिलते हैं। कहाँ से?
भील जनजातियों से, टोंड जनजातियों से, संथाल जनजातियों से या फिर नागा जनजातियों से। तो मिट्टी के बर्तनों पे बढ़िया से चित्रकारी के प्रमाण कहाँ दिखाए गए हैं? मूल रूप से टोंडा जनजाति में दिखाए गए हैं। टोंडा जनजाति माना जाता है कि वहाँ पे बढ़िया से दिखाया गया है टोंडा जनजाति। राइट आंसर क्या हो रहा है? टोंडा जनजाति is the right answer बन रहा है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 93 आपसे कह रहा है, सिर का पहनावा तथा सिंहों को चित्रित करने का प्रचलन किस जनजाति में रहा है? ऑप्शंस में सोरा है, चेंचू है, मीणा है और जो है मांडिया है। तो सिर पर पहनावा तथा सिंहों को चित्रित करने का प्रचलन मूल रूप से कौन सी जनजाति में हुआ है? तो वो जनजाति होती है क्या? Mandiya. D is the right answer. सिर पे पहनावा होता है, सिंहों को चित्रित किया जाता है मांडिया जनजाति में। डी के साथ आंसर्स लगाइए। बढ़िए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 94 आपसे कह रहा है, कुछ जनजातियों में कुछ जनजातियों में कंघियाँ बनाने की प्रथा है। कंघियाँ किसका प्रतीक मानी जाती हैं? तो शोक का है, उत्सव का है, प्रेम का है, खतरे का है। तो कंघियाँ बनाने की प्रथा मूल रूप से किसमें है? आप जानते हैं प्रेम में मूल रूप से दर्शाया जाता है, तो प्रेम का प्रतीक माना जाता है। राइट आंसर बी के साथ लगाइएगा, B is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 95 आपसे कह रहा है कि व्याधि व्याधि के कारण बनी आकृतियों को क्या कहा जाता है? ऑप्शंस में है ओका नोका कहेंगे, कामरे कहेंगे, मुखौटे कहेंगे या फिर ओका झोंका कहेंगे। तो व्याधि के कारण बनी आकृतियों को क्या कहा जाता है? व्याधि के कारण बनी आकृतियों को ओका नोका कहा जाता है। तो राइट आंसर ए के साथ लगाइएगा, ओका नोका is the right answer, यानी A is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 96 की बात होगी। छियानवे नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि डोली पर चित्रकारी व सजावट किस जनजातीय कला की जीता जागता उदाहरण के रूप में दर्शाया गया है? तो डोली पे चित्रकारी, डोली पे चित्रकारी का सजावट मूल रूप से संथाल का है, थारू का है, नागा का है या फिर सोरा का है। आप देखेंगे डोली पहले के ज़माने में मूल रूप से आज की डेट में जो आप देखेंगे बढ़िया एक्सयूवी होती है, चाहे 500 हो, चाहे वो जैसी जिसकी डिमांड, कोई बी एम डब्ल्यू से जाए, कोई किसी से जाता है, विदाई होती है। तो उसी के टाइम पे पहले जो है डोली चलती थी। तो डोली पे चित्रकारी की सजावट मूल रूप से कौन सी जनजातियों में होती थी? तो डोली पे मूल रूप से संथाल में मूल रूप से ऐसी कलाकृति दिखाई जाती थी। तो राइट आंसर संथाल जनजाति होगा, A is the right answer बनेगा। प्रश्न संख्या 97 की बात करते हैं। पूछा गया आदिवासी गांव की सीमा पर लगाए जाने वाले चिन्ह को क्या कहते हैं? आदिवासी गांव की सीमा पर लगाए जाने वाले चिन्ह स्मृति चिन्ह होंगे, धार्मिक चिन्ह होंगे, प्रतीक चिन्ह होंगे या फिर गण चिन्ह होंगे। तो आप जानते हैं आदिवासी गांव की सीमा पर लगाया गया चिन्ह गण चिन्ह कहलाता है। राइट आंसर डी के साथ बनेगा, D is the right answer लगाइए। बढ़िए 98 नंबर क्वेश्चन की तरफ। 98 में क्या कहा गया? पूछा गया किस जनजाति के लोगों की चित्रकारी में यथार्थता की झलक दिखाई देती है? ऑप्शंस में नागा है, थारू है, भील है, मिंडा है। राइट आंसर क्या होगा?
कौन सी जनजाति के लोगों में चित्रकारी के यथार्थता की झलक दिखाई देती है? यथार्थता की झलक कहाँ दिखाई देगी? तो नागा मूल रूप से जनजाति होती है, उसमें यथार्थता दिखाई देती है। ए के साथ बनेगा आंसर्स। बढ़िए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 99 आपसे पूछ रहा है कि औरंगजेब ने दक्षिण में जिन दो राज्यों का विजय किया वह कौन था? ऑप्शंस में अहमदनगर और बीजापुर है, ऑप्शंस में बीदर बीजापुर है, ऑप्शंस में बीजापुर गोलकुंडा है और ऑप्शंस में गोलकुंडा और अहमदनगर है। लेकिन कहीं पे मूल रूप से बीदर का संबंध या मूल रूप से अहमदनगर का नहीं संबंध है, उसका बीजापुर और जो है गोलकुंडा के साथ संबंध रखता है। तो राइट आंसर सी होगा। दक्षिण भारत का बीजापुर और गोलकुंडा औरंगजेब ने फतेह किया था। सी के साथ आंसर लगाइए। बढ़िए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या हंड्रेड आपसे कह रहा है, सर्वाधिक हिंदू अधिकारियों की नियुक्ति करने वाला मुगल सम्राट था। ऑप्शंस में हुमायूं है, शाहजहां है, अकबर है, औरंगजेब हैं। सर्वाधिक हिंदू अधिकारियों की नियुक्ति करने वाला मुगल सम्राट कौन सा है? चारों ऑप्शंस पढ़ने के बाद आप भी कट्टर औरंगजेब को ही राइट आंसर लगाएंगे। D is the right answer हो जाएगा, Aurangzeb is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 101 आपसे क्या कह रहा है? 101 नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि जजिया किसके शासनकाल में पुनः लगाया गया? ऑप्शंस में अकबर का नाम है, जहांगीर का नाम है, औरंगजेब का नाम है और हुमायूं का नाम है। जजिया लगाने की अगर बात करते हैं तो जजिया दोबारा लगाया जाता है किसके द्वारा? औरंगजेब के द्वारा। तो राइट आंसर बी के साथ बनेगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 102 की बात होगी। पूछा गया चित्रकला की मुगल शैली का प्रारंभ किया था अकबर ने, जहांगीर ने, हुमायूं ने, शाहजहां ने। चित्रकला की मुगल शैली का प्रारंभ मूल रूप से किसके द्वारा होता है? तो मुगल शैली का जो प्रारंभ होगा वो अकबर के द्वारा होगा। तो आपको राइट आंसर अकबर लगाना होगा, यानी A is the right answer बनाना होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 103 आपसे क्या कह रहा है? कह रहा है बिहू नृत्य किस जनजातियों का लोकप्रिय नृत्य रहा है? ऑप्शंस में असम की जनजाति, उत्तर प्रदेश की जनजाति, मध्य प्रदेश की जनजाति और उसके साथ कौन सी जनजाति रहेगी? तो कोई एक लगा लीजिए राजस्थान की जनजाति। आप जानते हैं बिहू नृत्य का संबंध मूल रूप से असम से रहा है, तो राइट आंसर असम ही बनेगा, राजस्थान नहीं बनेगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या जो है 104 कह रहा है कर्म नृत्य किस जनजाति के लोगों में लोकप्रिय है? ऑप्शंस में गौड़ जनजाति है, खाड़िया जनजाति है, उरांव जनजाति है और मीणा जनजाति है। कर्म नृत्य किस जनजाति के लोगों में लोकप्रिय रही है? कर्म नृत्य की अगर बात होगी तो गौड़ जनजाति राइट आंसर लगाइएगा, A is the right answer हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 105 आपसे पूछ रहा है कि मिट्टी, पत्थर, लकड़ी, बांस, खनिज पदार्थ, धातु और धातुओं की खाल इत्यादि सामग्रियों का चित्रांकन प्रयोग हुआ है आदिवासी कलाओं में, आधुनिक कलाकृतियों में, लोक कलाकृतियों में या फिर धार्मिक कलाकृतियों में। तो मिट्टी, पत्थर, लकड़ी, बांस, खनिज पदार्थ, धातु, पशुओं की खाल, ऐसा डाटा मूल रूप से कहाँ प्रयोग हुआ है? आदिवासी कलाकृतियों में हुआ है। राइट आंसर फर्स्ट के साथ लगा लीजिए, A is the right answer हो जाएगा।
125 क्वेश्चनों का सेट है जिसमें आप 106 नंबर क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। आपसे कह रहा है भारतीय चित्रण पद्धति नामक पुस्तक किसने लिखी? भारतीय चित्रण पद्धति अबुल फजल ने लिखी, आदेश श्रीवास्तव ने लिखी, रामविलास शर्मा ने लिखी या फिर शैलेंद्रनाथ डे ने लिखी। भारतीय चित्रण पद्धति की अगर पुस्तक की बात होगी तो शैलेंद्र नाथ डे राइट आंसर्स बनेंगे, D is the right answer हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 107 की बात होगी, पूछ लिया गया बुझिलो। बुझिलो नामक चित्र किस कलाकार का है? अब्दुल रहमान चुगताई का है, हिम्मत शाह का है, रणबीर सिंह बिष्ट का है, अमृता सरगल का है। बुझिलो के लिए आप किसे जिम्मेदार मानेंगे? तो बुझिलो के लिए मूल रूप से अब्दुल रहमान चुगताई को जिम्मेदार मानिए। A is the right answer, इन्हीं की अच्छी रचनाओं में शुमार है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 108, 108 में आपसे क्या कह रहा है? 108 में कह रहा है कि तुम केवल चित्रकार ही नहीं कभी भी हो, तुम केवल चित्रकार ही नहीं कभी भी हो। यह कारण मूल रूप से यही कारण है कि तुम्हारी तूलिका से रसधारा बहती है। यह कथन रविन्द्रनाथ टैगोर ने किसके लिए लिखा कि तुम केवल चित्रकार नहीं कभी भी हो, इसी कारण मूल रूप से तुम्हारी तूलिका से रसधारा बहती है। अवनींद्रनाथ टैगोर के लिए लिखा, नंदलाल बोस के लिए लिखा, असित कुमार हलधर के लिए लिखा या फिर गगनेंद्र नाथ टैगोर के लिए लिखा। मूल रूप से रविन्द्रनाथ टैगोर ने ऐसी उपमा मूल रूप से असित कुमार हलधर को दी है जिनका जन्म जोड़ासांको में मूल रूप से होता है। राइट आंसर सी के साथ आंसर लगाइएगा, C is the right answer बनेगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 109 की बात हो रही है। 109 नंबर क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है? कह रहा है संकोची होने के कारण आत्म प्रचार से भी दूर रहे तथा अपनी कला को विद नहीं वादग्रस्त नहीं बनाया, विवादग्रस्त नहीं वादग्रस्त नहीं बनाया। मकबूल फिदा हुसैन, क्षितिनाथ मजुमदार, रविन्द्रनाथ टैगोर, राजा रवि वर्मा। आप जानते हैं संकोची होने के कारण आत्मप्रचार से दूर रहे लेकिन मूल रूप से अपनी कला को वादग्रस्त नहीं होने दिया, ऐसा कारनामा क्षितिनाथ मजुमदार ने किया। राइट आंसर बी के साथ बनेगा, Kshitinath Majumdar is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 110 आपसे पूछ लिया गया, Mukul Chande Chicago society of etching art से रहे हैं, महासचिव रहे, सदस्य रहे, कोषाध्यक्ष रहे, अध्यक्ष रहे। तो मुकुल चंडे मूल रूप से Chicago society of etching artist में क्या रहे हैं? आप जानते हैं एचिंग आर्टिस्ट के सदस्य के रूप में नामित रहे हैं। तो राइट आंसर सी के साथ लगाइएगा, C is the right answer हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 111 आपसे पूछ रहा है, भिक्षुणी माँ नामक चित्र किसने चित्रित किया? ऑप्शंस में रामगोपाल विजयवर्गीय हैं, नंदलाल बोस हैं, सुधीर रंजन खास्तगीर हैं, यामिनी रंजन राय हैं। भिक्षुणी माँ का जो चित्र है मूल रूप से किसके द्वारा? आप जानते हैं सुधीर रंजन खास्तगीर के द्वारा चित्रित किया गया है। तो राइट आंसर सुधीर रंजन खास्तगीर यानी C is the right answer बनेगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 112 की बात होगी, क्या पूछ रहा है आपसे? पूछ रहा है मनपुरा आइलैंड 1970 नामक कुंडलित चित्र किसने चित्रित किया है? जॉर्ज क्रीट ने, यामिनी रंजन राय ने, निकोलस रोरिक ने या फिर जैनुअल आब्दीन ने। मनपुरा आइलैंड 1970 नामक कुंडलित चित्र मूल रूप से जैनुअल आब्दीन ने चित्रित किया है। तो राइट आंसर आपको डी के साथ लगाना होगा, Zainul Abidin is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 113 आपसे पूछ रहा है कि दोपहर की चिलचिलाती धूप छांव नामक कृति को किसने चित्रित किया? निकोलस रोरिक ने, हेब्बर ने, बेंद्रे ने या फिर जॉर्ज कीट ने? तो दोपहर की चलचलाती धूप छांव को मूल रूप से बनाने का काम किसका रहा है? जॉर्ज कीट महोदय का रहा। राइट आंसर डी के साथ लगाइएगा, D is the right answer हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 114 आपसे कह रहा है मास्टर ऑफ द माउंटेन के नाम से कौन विख्यात है? तो मास्टर ऑफ द माउंटेन कौन जाना जाता है? असित कुमार हल्दर, अवनी बाबू, निकोलस रोरिक या फिर राजा रवि वर्मा। आप जानते हैं master of mountain Nicholas Roerich को उपमा प्राप्त है। बी के साथ आंसर्स बन जाएगा, Nicholas Roerich is the right answers बनेगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 115 आपसे पूछ रहा है कि हुसैन ने हुसैन ने फर्नीचर डिजाइनर का काम किया, 1941 में किया, 1935 में किया, 1930 में किया, फिर 1928 में किया। मूल रूप से मकबूल फिदा हुसैन की बात होगी, जहां हुसैन शब्द जुड़े जान डालना। तो हुसैन ने फर्नीचर डिजाइनर का काम मूल रूप से कब किया है? 1941 में किया है, नहीं 1941 में किया है। ए के साथ आंसर्स लगाइए। बढ़िए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 116 आपसे पूछ रहा है clown farming, clown farming, clown farming नामक छापा चित्र किसने बनाया? कृष्ण रेड्डी ने बनाया, कृष्ण खन्ना ने बनाया, कृष्ण शामराव कुलकर्णी ने बनाया, फिर कव्वल कृष्ण ने बनाया है। तो क्लाउन फार्मिंग की अगर बात होगी, क्लाउन फार्मिंग के लिए कौन जिम्मेदार होगा? क्लाउन फार्मिंग के लिए Krishna Reddy, A is the right answer बनेगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 117 आपसे पूछ रहा है वह कौन सा कलाकार है जिसने 10 वर्ष की आयु में श्रवण शक्ति खो दी? 10 वर्ष की आयु में मूल रूप से सुनने की क्षमता किसकी खो गई थी? ऑप्शंस में बीरेन डे हैं, ऑप्शंस में मनीषी डे हैं, ऑप्शंस में मुकुल चंडे हैं, ऑप्शंस में सतीश चंद्र गुजराल हैं। आप राइट आंसर लगाएंगे तो श्रवण शक्ति यानी बधिर मूल रूप से कौन रहा है? सतीश चंद्र गुजराल रहे हैं, इंद्र कुमार गुजराल के भाई होते हैं। राइट आंसर डी के साथ लगाइएगा, जिन्होंने मॉरिशस में मूल रूप से महात्मा गांधी के संग्रहालय में भी डाटा बनाया है। तो राइट आंसर डी के साथ सतीश चंद्र गुजराल लगाइएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है? प्रश्न संख्या 118 आपसे कह रहा है कि किसकी कला स्त्री पुरुष के संबंधों को केंद्रित रही है? स्त्री पुरुष के संबंधों से केंद्रित किसकी रही है? रणवीर सिंह बिष्ट की कला, परमजीत सिंह की कला, के लक्ष्मा गौड़ की कला या फिर जितिन दास की कला। चारों ऑप्शन पढ़ने के बाद आप भी लगाएंगे Jitin Das is the right answer and D is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 119 की बात हो रही है। 119 में आपसे पूछ रहा है कि महेंद्र कुमार शर्मा जिसे सुह नहीं सुमहेंद्र कहते हैं किस रूप में प्रसिद्ध हैं? चित्रकार, मूर्तिकार, ग्राफिक चित्रकार, छायाकार, वास्तुकार, नाट्यकार या फिर गीतकार, संगीतकार। तो महेंद्र कुमार शर्मा का जो संबंध रहा है वो चित्रकार और मूर्तिकार के रूप में रहा है। राइट आंसर फर्स्ट के साथ लगाइएगा, A is the right answer हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 120 आपसे कह रहा है वर्तमान में जवाहर कला केंद्र जयपुर में सुमहेंद्र किस पद पर कार्यरत हैं? अध्यक्ष हैं, प्रदर्शनी अधिकारी हैं, सचिव हैं या फिर प्रदर्शन सहायक हैं। तो जहां जो है जवाहर कला केंद्र जयपुर में मूल रूप से वो किस पद पे हैं इस टाइम? तो प्रदर्शनी अधिकारी के रूप में कार्य कर रहे हैं। सी के साथ आंसर्स लगाइए। बढ़िए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 121 आपसे क्या कह रहा है? कह रहा है कि इस चित्रकार के चित्रों का शीर्षक अनटाइटल्ड रहता है। गोवर्धन लाल जोशी का, कृपाल सिंह शेखावत का। ऑप्शंस में और नाम है, जैसे ऑप्शंस में नाम और क्या है, विद्यासागर उपाध्याय का और नाथूलाल वर्मा का। इन चारों ऑप्शंस को पढ़ने के बाद आप भी विद्यासागर उपाध्याय लगाइएगा। क्या अनटाइटल्ड किसके जो है रचना रहती है, किसके चित्रों के शीर्षक रहते हैं, तो विद्यासागर उपाध्याय राइट आंसर लगाइए। C is the right answer हो जाएगा। बढ़ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 122 आपसे पूछ रहा है, शिल्प जय हिंद, जय हिंद और कंडोलेंस मूल रूप से क्या प्रयोग हुआ है, कांस्य में, पीतल में, सीमेंट में या फिर तांबा में? तो जय हिंद और कंडोलेंस में मूल रूप से किसका प्रयोग किया गया है? जय हिंद में मूल रूप से कांस्य प्रतिमा मानी जाती है, कांस्य का प्रयोग किया गया है। राइट आंसर फर्स्ट के साथ लगाइएगा, कांस्य इज द राइट आंसर, यानी A is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 123 की बात हो रही है। 123 में पूछा गया, धनराज भगत के शिल्पों में वेल्डेड कॉपर प्रयोग हुआ है, वेल्डेड कॉपर प्रयोग हुआ है। ऑप्शंस में बांसुरी वादक है, ऑप्शंस में द किस है, ऑप्शंस में कॉस्मेटिक मैन है या फिर इनमें से कोई नहीं। धनराज भगत के शिल्प हैं वेल्डेड कॉपर। वेल्डेड कॉपर में मूल रूप से किसका प्रयोग हुआ है? तो वेल्डेड कॉपर में बांसुरी वादक का प्रयोग हुआ है। राइट आंसर फर्स्ट के साथ लगाइएगा, A is the right answer हो जाएगा। बढ़ चलते हैं सेकंड लास्ट क्वेश्चन की तरफ। सेकंड लास्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है द किस, द किस नामक शिल्पी में क्या प्रयोग हुआ? ऑप्शंस में है प्लास्टर व आयरन का, या फिर सीमेंट का, लकड़ी का, या फिर वुड एंड बासनेल्स का। राइट आंसर द किस के लिए आप क्या मारेंगे? तो द किस के लिए लकड़ी का प्रयोग करिएगा, लकड़ी में मूल रूप से इसकी रचना हुई है। B is the right answer बन रहा है। अंतिम क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। 125 नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है the king शिल्प प्रयोग हुआ है वुड एंड ब्रास नेल्स में, लकड़ी में, प्लास्टर आयरस में या फिर मूल रूप से सीमेंट में। The king के लिए का तो आप जानते हैं wood and brass nails. Wood होता है लकड़ी, लकड़ी और ब्रास नेल्स में मूल रूप से the king बनाया गया है। एक ही साथ आंसर्स लगा लीजिए, is the right answer हो जाएगा। ये प्रैक्टिस पेपर आपको कैसा लगा थोड़ा सा कमेंट के माध्यम से अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिले और आप चैनल का भरपूर लाभ टाइम से लेते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट में, तब तक के लिए जय हिंद।